अपनी आकर्शक कलाकृतियों और एतिहासिक मोर्तियों के लिए विश्व प्रसिद्ध खजुराहू भारत के हिर्दे मध्यप्रदेश के छतरपुर जिले में स्थित है। खजुराहू नाम हिंदी शब्द खजुर से आया है। कहा जाता है कि खजुराहो के संस्थापक राजा चंदर वर्मन ने पूरे शहर के चारों और खजुर के पेड़ लगवाए थे। जिसके कारण इसका नाम खजुराहो पर गया। प्राजीन काल में इसे खजुर पुरा और खजुर वाहिका के नाम से भी जाना जाता था। नौवी से ग्यार्वी सदी के बीच बनाए गए खजुराहो के इन मंदिरों का निर्मान चंदेल सामराज्य काल में किया गया था। 1986 में विश्व विरासत की सूची में शामिल खजुराहो समुह के मंदिरों को तीन भागों में बाटा गया है। जिन में पूर्वी समु, पश्चिमी समु और दक्षणी समु शामिल हैं। खजुराहो के सबसे ज्यादा मंदिर पूर्व से पश्चिम की ओर बने हैं। इन सभी मंदिरों को उचे प्लेटफॉर्म पर बनाया गया है। बारवी सदी में कोई मंदिरों की संख्या 85 थी जो 20 किलोमेटर वर्ग के दायरे में फैले हुए थे। लेकिन इन में से अब केवल 25 मंदिर ही बचे हुए हैं जो 6 किलोमेटर के दायरे में फैले हैं। इन 25 मंदिरों में 10 मंदिर विश्णू के, 8 शिव के, 1 मंदिर सूर्य का, 1 मंदिर 64 योगिनी का, और 5 जैन मंदिर हैं। खजुराहो के इन मंदिर समूहों में सबसे विशालतम ये है कंदारिया महादेव मंदिर, जो अपनी भवेता के लिए खासतोर से जाना जाता है। पश्चिमी समूहों के इस विशाल मंदिर का निर्मान महान चंदेल राजा विध्याधर ने कराया था। नागर शैली में बने इस शैव मंदिर का निर्मान लगभग एक हजार पचास एसवी में कराया गया था। ये पूरा मंदिर उतक्रिष्ट बल्वा पत्थर से निर्मित है। जबकि इसका प्लैटफॉर्म ग्रिनाइट पत्थर से बना है। प्लैटफॉर्म से मंदिर 30.5 मीटर उंचा, लगभग इतना ही लंबा और 20 मीटर चोड़ा है। जबकि इसकी कोलूचाई 35.5 मीटर है। क्या आप जानते हैं कि कंदारिया मंदिर को बनाने में किसी भी तरह के चूने या गारा का इस्तिमाल नहीं हुआ है। दरसल इस मंदिर को बनाने में भारी पत्थरों का प्रियोग हुआ है, जिन्हें चूने या गारा से जोडने की बजाए काट कर एक दूसरे पर बैठाया गया है। मंदिर की बाहरी दिवारों पर जहां कुल 646 आकरतियां विराजमान हैं, तो वहीं मंदिर के अंदर 226 आकरतियां बनी हैं। संगी तग्य और महिलाओं को दर्शाया गया है इस पुछतों पर भी पाशाण कला के सुंदर चित्र देखे जा सकते हैं भारतिय प्राचीन कला प्रदर्शन का सजीव उदाहरन पेश करते इस मंदिर का प्रवेश द्वार कंदरा यानि गुभा के समान प्रतीत होता है यही क प्रवेश द्वार की एक खासियत ये भी है कि ये एकल पत्थर से बनी माला से सुसर्जित है मंदिर की विशाल सनरचना खड़ी पहाडी के आकार में है जो मेरू परवत का प्रतीक है ये मंदिर पांच भागो वाली वास्तुकला शैली में डिजाइन किया गया है जिसमें म प्रवकमंडप अर्थमंडप महमंडप अंतरालिका और गर्भग्रिह शामिल है इन सभी मंदपों के अपने अपने श्रिंग हैं जो गर्भग्रिह और बढ़ते हुए मुख्य शिखर पर आकर समाप्त होते हैं ये मुख्य शिखर सम्रस आकरती के 84 लगो शिखरों का ये सम्रस्ता मंदिर को अनुपातिक सुडौलता प्रदान करती है जिसके चलते मंदिर के आकार में एक विशेश लय देखने को मिलती है भारत की अतिविकसित संस्कृती का उदाहरर पेश करती स्थापत्य की इस विधा के मूल में कारण और आचित्ते चाहे कुछ भी रहा ये तो निश्चित है कि उस काल की संस्कृती में ऐसी कला का भी महत्यपून स्थान था